माराश्ट्र की पिंपल गाफ बंडी में प्याज का अधिक्तम दाम एक बार फिर 4400 रुपे प्रति कुइंटल तक पहुँच गिया है नियुंतम दाम 1600 और मॉडल प्राइस 2400 तक पहुँच गिया है जबकि एशिय की सबसे बड़ी प्याज मंडी लासल गाव में 13 नवंबर को ही अधिक्तम दाम 2575 रुपे प्रति कुइंटल ली था और नियुंतम दाम 901 रुपे और मॉडल प्राइस 2100 रुपे रहा था इस बीच अरली खरीफ का प्याज माकिट में आने वाला है तो क्या रेट और कम हो जाएंगे ये जानेंगे महराश्टर कांदा उत्पादक संगटन के संस्थापक अध्यक्ष भारत दिगोले का कहना है कि पूरे महराश्टर में पिंपल गाव एक अकेली ऐसी मंडी है जहां हमेशा भाव तेज ही रहता है उसकी वज़ा से उशेत्र की खास तरह का प्याज है जिसका इस्तमाल आम तोर पर लोग सीड बनाने के लिए करते हैं इसलिए प्याज के दाम का सही अनुमान पिंपल गाव की जगा लासल गाव के रेट से लगाना चाहिए इस समय रेट काफी कम है जादतर किसान 1,000 से 2,000 रुपे प्रती कुइंडल के रेट परी इसे बेचने के लिए मजबूर है जबकि 18,000 रुपे प्रती कुइंडल तक खुद किसानों की लागत आ रही है इस लागत पर किसानों को कम से कम 30 से 35 रुपे किलो का दाम मिले तब जागर इस खेती से इंकम डबल हो सकती है इस समय दिवाली के वक्त लगबक 10 दिन तक मंडी बंद रहने की वज़ा से आवक तेज है ऐसे में दाम कम हो रहे है इस बीच अरली खरीव सीजन के प्याज मार्किट में आने वाला है तो क्या इसकी वज़ा से रेट कम हो जाएगा क्या इस से किसानों को नुकसान होगा जानते हैं इस पर भारत दिगोले का कहना है कि माराष्ट के कुल प्याज उतपादन में 65% रभी सीजन का हिस्सा होता है अरली खरीव का हिस्सा सिर्फ 15% दी ही है ये प्याज भी थोड़ा थोड़ा करके मार्किट में आएगा इसलिए इसकी वज़ा से दाम में जाद गिरावट नहीं होनी चाहिए भारत दिगोले कहते हैं कि असल में ट्रेडर्स की लौबी इतनी मजबूत है कि वो कभी भी अपनी सहूलियत देखकर दाम गिरा और चड़ा देते हैं इसलिए हम अपने संगटन का अलग एक मारकेटिंग नेटवर्क बनाना चाहते हैं अब जानेंगे कि महरा प्याज अरली खरीव की होती है जिसकी बुवाई जून जुलाई में के जाती है और फसल नवंबर से दिसंबर तक आ जाती है तीसरी प्याज खरीव सीजन की होती है इस प्याज की बुवाई अगस्त और सितंबर में के जाती है और फसल जो होती है वो दिसंबर और जनवर के बीच तक आ जाती है Viewed Board Market Times TV